यो, what's up guys, welcome back to my YouTube channel तो भाई, आज या क्या सीन है? बर पढ़ने लगी यार, व्लोग शुरू करते ही आज या क्या सीन है? मेन कैमपस का व्लोग बनाऊंगा और हाँ, दिखाओंगा आपको कैसा कैसा सीन है मेन कैमपस का और अभी कैसल रहा, एक नई बिल्डिंग भी वह नहीं है इनोवेशन सेंटर के नाम से, वो सब कुछ मैं आपको दिखाता हूँ तो भाई, ये है व्लोग स्वर्ट स्ट्रीट ये पूरी देख रहे हो ना, ये से और ये है फॉर्ट स्ट्रीट और ये है मेन एंट्रेंस यहां की यहां पर सारी बस रुखती है नमबर 20, 17, 111, 36 ऐसे सब बस टो पर सब कुछ लिखा हुआ है सारा सीन और ये है टी बिल्डिंग, ये उक्सवर्ट स्ट्रीट एंट्रेंस यहां पर बड़े द्यान से जाना, लोग बाग यहां पर गाड़ी गूरी चड़ा, चड़ा सकते हैं बोते चलाते हैं हाववाजी के लिए रात को आठ नो बजे के बाद ये दोर लोग हो जाता है तो आपको यहां पर है ना, काड टैप करके जब जाना पड़ता है पर अभी तो मुस्ट परली अनलोग ही होगा बबाया गुस्ते भाई, आपके सामने ऐसा कुछ होगा, ठीक है जब कोई भी हेल्प सी हो, वो हेल्प डैस का वो स्टूडेंट ही बैठे है उस साइड वाइड अंकल कर लेता हूँ एक एटी हो लगा हुँ है, बहुत बड़ा है, शायद एक और पार्ट बनेगा इस प्रोग का खरह है, बहुत बहुत है, जो भी राफ्टा भी। अर प्रिम्ट वगैरा कर सकते हो यह फुड़ कोट ब्ले एक वाफ्ट Revelation जो पर बैठे काम कर सकते हैं। नहीं खुला रहता था पहले मैं को जाना तो मीडिया सेंटर था पर अब मैं समझ नहीं आ रहा है करूँ कहा बैठ जा बैठ जा तू दिखा कुछ खास नहीं है बाई मतलब दिखाने का सब कुछ नोर्मल ही है डिस्प्ले बोर्ड और यह लोकर लोकर आपको ओनलाइन वेबसाइट पर मिल जाएंगे फैं बस में न कुछ अरकात मत करना मार्पी त्या फिर कुछ भी हर जंग है ना चोटे-चोटे कैम्रे लगे होते हैं अतलोग स्पाइ कैम्रे लेगे होते हैं बट बहुत चोटे होते हैं कि वह दिखते हैं नहीं तो भाई जो भी इवेंट होता है आपको यहां पर दिख आपको दिखाए दी जैसे डांटाउन केमपस की होते हैं मैं डांटाउन केमपस की वीडियो देख ले ना वैसी क्लासिस होते हैं कुछ क्लासिस अलग होते हैं और कुछ लैब्स होते हैं जो लैब्स होते हैं डेस्क पे और जो नॉर्मल क्लासिस होते हैं उनमें बस चेयर प्रोटेवल उती है यह फिर से एक एरिया है फूद कोड और यहां पर कुछ ना कुछ चलता ही रहता भाई कुछ खाना पीना इदर इदर का अब यह वैलेंटाइन्स वीक है ना तो कुछ ना कुछ चल रहा है है सब आयर सब का खाने का माने का दनता है बस और यह है फैंशो का कैमपर स्टोर आपको सारी चीज़े मिलेगी जैसे मेरी यह फैंशो की हुडी है ना यह वाली इसी देख्यों मतल जो मर्च है ना फैंशो कीचें हुडीज टोपी बोटल बहुत सारी चीज़े बहुत सारी देख्यों पर आप ट्राई भी कर सकते हो देख्यों बहुत मस्स चीज़े है और प्राइस ऐसे लिख्यों थै जैसे कीचें का प्राइस दस डोलर है पर यह कुछ ज्यादा ही महंगा है दस डोलर हो और यह जिस भी हम उसे स्पाइशन केंपस में हो मीडिया में हो बिल्दिंग टेक्नोलजी में हो डिजाइं में में हो बिजनस में पप्लिक सेफ्टी में हो हेल्थ केर में हो और भाई यह बड़ी अच्छी लगते है पहेंग जोगी जब पहन के जाते हैं बार स्काफ औगेरा बस यह चोटा सा एक टूट था केंपू स्टोर का अगेन भाई यह फूड कोट आगया खाने का तो बहुत है बस पैसे खरसने की उकात हो नी चीए एक इनोवेशन चाहिए बंदा हाय कर रहा था मेरेको लगा वह बंदा मना कर रहा है उसके लिए मतलब वीडियो सूट करें इस फटार चरण अपनलों लोग कहा था और आपको एक हैक मतलब आपके study permit में यह लिखा होता है कि यह ना आप काम नहीं कर सकते off campus 20 गंटे से ज्यादा इन campus अगर आपकी जोब लगी ना मतलब in food course में तो आप 20 गंटे से ज्यादा कर सकते हो बट अभी तो allowed है सब को 20 गंटे से ज्यादा करना तो टेंशन ने भी कुछ बात नहीं है हमें college के मैप का जो लिंक है ना वह यहां पर जोड़ दूंगा ठीक है यहां पर दिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा तो आपको attention नहीं होगी कैसे क्या डूमना है यह सब और अभी मैं उन लोगों को डूम लेता हूं गाइब हो गयां से का अभी बड़ा है बाई ABCD EFGH ऐसे करके बीलिडिंग में बहुत सारी जैसे यहां पे लिखा उकता है सब कुछ जैसे कंव यह कोर्णर के लिखा ना यह बिलिडिंग यह बीलिदिंग यह बिद्चार्श है यह सब कुछ और कई जो बिलिडिंस होती है ना वो अनेक्सेसेबल होती है तो वो उनले टाइम लिमिट पर ही खुलती है जो क्लासिस होती है उनकी उस टाइम पर ही भाई अभी मैं फैंशो के इनोवेशन सेंटर के पार में बात करना था था तो एक फैंशो बिल्डिंग का ही फैंशो खॉलिज का ही पार्ट है एक नई बिल्डिंग बनी है और उसमें मतलब बैट के स्टूडेंट पढ़ते हैं उसमें क्या खास है कुछ भी खास नहीं है बस्टड़ी रूम से स्टड़ी एरिया है और मतलब अच्छा सा मतलब फ्यूचरिस्टिक डिजाइन सा है अलग सा और शेहर नहीं लगी है फर्वीचर सबकुछ मतलब पूरा सबकुछ नहीं अच्छी बिल्डिंग है वर्कस्पेस अच्छा है मतलब पढ़ने के लिए तो मैं आपको वही लेकर जाता हूं वही वैठे है वो लोग इसी बार ने वह भी दिखा दूँ और आपका मतलब तूर भी हो जाएगा नहीं बिल्डिंग सबस्क्राइबर सबस्क्राइबर निलिया अब इन्वेशन सेंटर में आपको जाके में तिखा देता हूं सब कुछ बहुत सुंदर सी बिल्डिंग है क्यों नहीं नहीं बनिया ना लग वह मौदरन टाइप से की है मैं आपको दिखांगा आप खुच समझ जाओगे वह बै सबसे पुराना साइड बिल्डिंग का वो कुछ ऐसा सा होता है देख रहें ना और हर्चेंगे डिस्प्ले बोर्ट लगे होते हैं मैं धीरे दीरे इसलिए यह सिक्यूर्टी है केंपस सिक्यूर्टी मतलब कुछ भी दिक्कत हो जाए कोई मार बिट कर रहा है तो वहां के ब और यह है इसका जो लोकेशन और वहां पर जाके आपको डैस्क पर आपके वहां कर देगी फीज पर करना है कुछ भी यहां है किसी भी तरह की हेल्प जी हो ना ओफिस ओफ रेजिस्ट्रार आजाओ खुद को एन्रोल करो तो मतलब थोड़े देर में टाइम आ जाता है और पर यहां पर बुला लेते हैं पिच्छे पस इतना ही होता है कुछ जाता कॉंप्लिकेटर नहीं है आ जाओगे एक बार तो समझ जाओगे मैं कैंपस की बैक साइड आ गया हूं बैक साइड मतलब जो टी बिल्डिंग थी वह उस साइड थी यह बिल्डिंग से निकला हूं म कांच की बिल्डिंग है यह इनोवेशन सेंटर है यह आपको अंदर जाके मैं फटा फट से अभी दिखाता हूं ठीक है यह बड़ी है बट आप इसको पूरी वोस्ट कर लोगे तो आपको थोड़ा से एक आइडिया हो जाएगा कि मेन कैंपस कैसा है अगर आप मेन कैंपस म और यह पर इतने मोटे-मोटे कैमरे और स्पीकर भी लगेगा वह दिखाता हूं आपको मैं उधर पार्किंग है पूरी फैंशो में पार्किंग काफी महंगी है इतनी सस्ती निया और यहां पर पार्क मत कर देना बहुत जल्दी टिकेट मिल जाएगी क्योंकि यहां पर बस अलग जाएगी कि नई जंग्या है मतलब अच्छा अच्छा अब आपको थोड़ी अलग फील आएगी हंडड़ एंटेन परसेंट जैसे मैं बता रहा था ना कि अलग अलग जंग्या होती है और स्टोर्स भी आया नए स्टोर कुले यह जो अभी दिखा रहा हो ना यह ज़स्ट दो एक-दो महीने ही हुए एक महीना भी नहीं हो आगवा पूरा मतलब कितना modern सा सब कुछ futuristic सा लगेगा आपको यह मतलब brand नहीं होते है न वैसे एक बारबर शोप भी है यह इदर है ऐसी बारबर शोप थी या क्या थी saloon था जो भी था वो यह फिर से study space आ गया मतलब देखो यह पुरानी टेबल रख रख रखे बीच में यहां एंड हो जाती है वो games room है सामने इस टाइप की यहां पर वेंडिंग मशीन लगी होती है campus के सारे corners में और game room में आप जाके कहल सकते हो भाई पूल यह 5 डॉलर पर पर आवर है शायद पर आवर 5 डॉलर हो यहां पर लोग ऐसे कहलते रहते हैं बस बहुत कुछ नहीं है ऑफट बेक शेक इसमें बहुत सारे इवेंट होते हैं जब भी आपको कोई इवेंट आता है ओर लिखा था कि ऑफट बेक शेक में होगा इवेंट तो यहीवह जंग्य है यह एक रेसरेंट टाइप्स आ है तो इसमें आपते हैं और यहां पे है यह अपनी कौन सी ये-विल यहां पर आपको अपना वो जिखाना पड़ता है कार्ड और यहां पर आप रजिस्टर हो सकते हो किसी पी चीज के लिए जैसे आपको बास्क्रिट बोल गेम खेलना है पर आपको बास्क्रिट बोल गेम चलने वाला है वापर आप स्कूर देख सकते हैं या पे बास्क्राइब प्रेक्टिस चल रही होँ आप तो इससे आप अ indra लगाल या और कितना बड़ा यहां देखा रहा कि यहां से बाहर की अध Queensland यह एजदे खेले यहं मांने में सब चीचोट जोटी ज़री जलग दिखा दिस्प्रिप्शन में और फिर एक और बेंडिंग मशीन आगी हैं रोक क्लाइम्बिंग का थोड़ा सीन दिखा सकता हूं आपको यहां पे आप बाहर शिषा ही होता है वहां पर आपकी टेनर होगी वो खड़ी और हाँ और मतलब यह आपको बान देते हैं वासे तो आप नीचे गिरोगे ना तो मतलब एक दम से नहीं गिरोगे राम राम से रसी से आओगे बहुत अच्छा मतलब सीनिया आपा मैंने काव बोई वाली पेंट पहन रखिया फुल लेदर की भाई आप पर्मीशन लेनी पड़ती है बंदों की शूट करने के लिए पर इतना टाइम है नहीं कि मैं सब की पर्मीशन लेता फिरूंगा तकि दुनिया आ रही है वीडिया में यह टैनिस की प्रेक्टिस करने के लिए अपने यह भी आपको रेजिस्टर करना पड़ता है य सब कुछ आपको वहां जाके रेजिस्टर करना पड़ेगा और यह थोड़ी आपके फोकस कर लेता हूं और टाइमिंग लिखे इस साइड मतलब मस्त मज़ा आपता है यह के लिए में वाइड एंगल हाँ यह बिल्डिंग है वह स्पोर्ट्स रिक्रियेशन ऐसी जी जो के आप यहां बेचाए मैं केंप इस तूदेंड वैर वह से पंडेंगर अलग सएटियए आप सामने आपको सестоुडैन्ट यूनियन आप बहरे सकते हो यहां से आप कुछ भी ले सकते हैं कोई भी मतलब प्रोड़क्ट लेना हो समझ रहे हैं आप किस टाइब के प्रोड़क्ट मिलते हैं और इस टूड़ेंट यूनियन इस डिस्प्ले बोर्ड हर जंग आपको दिखेंगे अलग इवेंट अलग चीज एक हो यह पबजी का वह टूर्णामेंट होगा जो ई-गेमिंग होगी न उसमें आप पार्टिसिप्रेट कर सकते हो यह कहां गया मैं अगर श्रूडेंट सेंटर में यह भी बहुत बढ़ी आ जागा बाई बैट के चिल मारने के लिए जो हमारा पैसा इनोंने मारा है वो फुल लगा रखा मतलब हमारी जो पैसे लूटे है ना जो कैनेडा ने वो पैसा पूरा लगा रखा यह नहीं है कि अपनी जेब में रख दिया लगा रखा कोले जो पैसा बढ़िया को चाइन चीज़े दो तिन चीज़े जो हैं वह आपको हर ज़गा मिल जाएंगे श्टरड़ी एरिया खाने पिने का बैठने का कि तिन चार चीज़े क्लासेज और यही चीज़े मिला कि कॉलिज बनता है जो स्पेशल तींग है मीडिया चैन्टर स्पोर्ट सेंटर जो कि अभी मैंने आपको दिखाया था बास्केटबोल फोर्स और सारी इस यह बहुत कमें चार-पांच सब्सक्राइबर अब तक मिल गए आदी वीडियो भी नहीं बनाई है मैंने अब तक उसको भी आप देख लेना जाके जब मैं चाहिए शुरू शुरू में मैंने बनाई थी वो वीडियो इसकी अगर मेरी आवाज कम आ रही हो ना तो हैड़ फोन लगा के देख लेना क्योंकि मैं चाहता नहीं कि मैं जा जोर से बोलू और मैं चाहता नहीं कि दूसरे डिस्टर और मेरी आवाज सुनी तक स्नौफोल हो रही थी और अब बंद होगी आने की चीज नहीं है पर यहां के वोस्ट्रूम की थोड़ी से मैं जलक दे देता हूं ऐसे कुछ होते हैं यह पुरानी बिल्डिंग का वोस्ट्रूम है ठीक है बाहर निकाल लेते हैं कोई गलती से इनोवेशन बिल्डिंग आपको अलग ही चमकती दिख जाएगी इनोवेशन बिल्डिंग अलग से मतलब नई सी अब मेरे को दिख रही है ठीक है कुछ नहीं है बस बैटके पढ़ने का एरिया है अच्छा सा नया सा मोडरन सा के आ सपास है ना तुम लोगों को कैनेडियन दिखी जाएंगे कहीं ना कहीं एक बार यह कैनेडियन गूज है ना उसमें गूज गये थे कैंपस के अंदर हमारे टांटन केंपस के अंदर मतलब कोई इनको हर्ट नहीं कर सकता तो इसलिए किसी ने मतलब इनको बाहर भी नहीं बगाया तो इसको इनोवेशन विलेज कहते हैं बट मैं इनुवेशन सेंटर बोल रहा हूं कि क्या इनुवेशन सेंटर ही बोलते हैं कोमनली लोग यह यहँ में emocet का सीन था और यहां पर यह ऊपर जॉ रहा हूं अभि मैं Requira का यह दिक्कतु reper कि अभाइब कर एक यs यह अवा थो बूग में बहुत दिनों बाish बना जैसे वो innovation building है निकला था. यह वो वाली side, parking कि side. और यहाँ पर parking भौखोत महेंगी है भाई, फैंक्स की. Like actually, मैं रोल पान पर पार्क करके आया हूं, थ़ोट देर के लिए vlog बनाना है, इसलिए. Imar को घर जाके पढ़ना है, क्या कि मेरा exam और साथ थो. तो आप एक दम बोर हो जाओगे बेकार सी वीडियो बन जाएगी अगर मैं कट कर करके बनाओगा अच्छी तरह से तो आपको मजा आएगा वीडियो देखने में और आपको पता भी चल जाए कि क्या सी नहीं में केमपस का और कैसा सा दिखता है कैसी से आपको वाइब आने व जाए होंगी बट इसमें काम बन सकता है देख रहे हैं कितनी मस्त सी चेर है बैठके देखता है कमफर्टेबल तो है बंदे जनरलिजम का कोर्स कर रहे है न वह इस साइड मतलब आ सकते हैं शायद बंदर को एक्सेस होगा है या नहीं पता नहीं पोड़कास्ट वगेरा करत हर चीज की प्रैक्टिस करवाते हैं देख रहे हैं जैसे कैमरा कंट्रोल इंटरव्यूइंग बैक्ग्राउंड म्यूजिक वी एफेक्स और यह एडिटिंग साइड भी तो सारी चीज़े जो भी होती है जो बताता हूं आपको जो जनरलिजम से इस प्रकार के तो वह यहां पर सिखाए जाती है देख रहे थे न आप किस टाइप का सेट अप था तो वह सीन इधर है एम बिल्दिंग की ग्राउंड फ्लोर में इसको स्टूडियो बोलते है अपर मेरे को यहां डेड़ साल के करीब हो गया और मैं आज भी कैमपस में घूम रहा हूं तो मेर को नहीं नहीं चीज़े दिखरी हैं और कैमपस में रूल होते हैं स्केट को और जुबा की सारी चीज़े होते हैं वो सारी अलावड में दे तो लेके मता आना धान रहना कभी सेक्योर्टी गार्ड ने पकड़ लिए ना तो कुटाई ही हो सकती है बैक साइड में भी बस आत जो रहूल की क्लासमेंट मिली इतानिया बहुत बंदे जान पैचाने के मिल चुके आमेर को अब तक इतनी मतलब इतनी देर से गूम रहा हूं ना जब पांच बोल रहा था अभी तक तो दस बंदे मिल चुके मेरे को मोस पर और दस तो मिल चुके होंगे और मिल जाएंगा यहां पर आके लोग ऐसे पढ़ते हैं ठीक है मतलब यह भी बंद आपनी तयारी कर रहा है वाइड अंकल की बजाए जूम कर दिया था और यहां पर स्टडी रूम है बट मोडिफाइड देखो कितने अच्छे से नेट से रिसर्च करके पता लगा मेरेको की 11 बिलिंग है फ के मेन कैंपस में डाउंटाउन कैंपस के अलग सिम्कों कैंपस के अलग एवियेशन के अलग बाकी अलग इसमें 40,000 स्केजूल होता है जो क्लास का स्केजूल वह ऐसा होता है और आपको क्लास का पता चलता है वो class लिख्खी होती है LDB जैसे LDB का मतलब है downtown campus का code है LDB ठीक है और उसके सामने लिखा होता है room number LDB 501 room number मतलब 5th floor पे 01 room number तो ऐसे सीन होता है main campus का थोड़ा सा अलग होता है बट आपको पता चल जाएगा वो दिरे दिरे जबाव आते रहोगे आपको सब पता चल जाएगा और ज्यादा चीज़े दिखाने को क्योंकि इस जश्ट बिल्डिंग बिल्डिंग, classes, theater जो मैंने दिखा दिये पहले जिम, जिम का अलग ब्लोग बना दिया, मेडिया सेंटर उसका भी अलग बना दिया, जे बिल्डिंग, जो कि जिसमें sports की चीज़ी है वो सारी मैंने आपको अभी दिखाई है मतलब कुछ ज़्यादा special नहीं है बट आके explore करोगे that's the time when you feel it's special, ठीक है, क्योंकि रियल में experience करोगे जब आपको मज़ाएगा और उसके अलावा क्या था rock climbing वो भी दिखा दी, मैंने करी थी एक दिन अलग vlog बना दूँ उसका ठीक है तो वो देख लेना आप लो उसके बाद क्या है, उसके बाद एक और था मीडिया सेंटर की बना दी सब कुछ कवर करे लिया मैंने एक दो एक दो बार आके यहां बस अब यह है कि मेन वीडियो मैंने यह बनाई यह दिखाने के लिए parking यह सारी चीज़े भरी पड़ी है इस campus में बहुत बड़ा है काफी ज़्यादा फैला हुआ campus है कई हजार एकर में है तो मिलते नेक्स वीडियो तो के लिए बाई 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 और मैं थमने लोगा भी बाहर जाके तो हाँ आज की वीडियो इतनी थी थैंक यू फोर वोचिंग मैं ब्लोग और क्या पता second part मैं बनाऊ इसका कुछ नया खुले या फिर कुछ specific topic की उपर बनाऊ तो वो देख लेना आप मिलते नेक्स वीडियो तो तो के लिए बाई बाई आपको एक बार comment में बता देना कि आपको देखना क्या में इन campus में downtown campus में लंडन में कैनेडा में या फिर कहीं और जाके मैं ट्रिप मारू तो आप बता देना उसके regarding मैं वीडियो बना दूंगा अभी मैं थोड़ी flow में आ रहा हूं तो मैं बना दूंगा तो हाँ एक बार फिर से वीडियो आइंड करते हैं खतम